देखिए, नमस्कार आप सभी का, बहुत बहुत आपका स्वागत है, अभिनंदन है। allahabad university में जो भी बच्चे CUET UG 2024 का एग्जाम नहीं दिए हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। जो CUET 2024 का पेपर दिए हैं उनके लिए वीडियो ये जरूरी नहीं है, पहली बार मैं बता दे रहा हूँ। खैर, अगर आपके हित मित्र हों और मान लीजिए वो CUET UG 2024 दिए ही नहीं है, फिर भी उनका एडमिशन allahabad university के एफिलिएट कॉलेज में हो सकता है। अब वो कैसे हो सकता है, उसका प्रोसेस क्या है, इस वीडियो के माध्यम से हम बता रहे हैं। allahabad university में जो बच्चे CUET UG 2024 का पेपर नहीं दिए हैं वो काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हो सकते हैं। बशर्ते शर्त ये है कि ये बच्चे सिर्फ कॉलेज की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होंगे। मेन कैंपस में सीटें बहुत सीमित रहती हैं और कंपटीशन मेन कैंपस के लिए ज्यादा रहता है, तो कैंपस की सीटें सारे कोर्स की भर जाएंगी, तो आपको कैंपस में मौका मिलेगा ही नहीं। जो बच्चे ट्वेल्थ पास करके डायरेक्ट जिन्होंने CUET UG नहीं दिया है वो कैंपस की काउंसलिंग में हिस्सा नहीं ले पाएंगे। अगर आपका मन कर रहा है कि आपको अफिलिएटेड कॉलेज में पढ़ना है तो कॉलेज की काउंसलिंग का हिस्सा आप हो सकते हैं, यानी कि ट्वेल्थ पास आपने किया हो और आपने CUET UG का एग्जाम नहीं दिया हो, तब आप ये काम करिएगा। और जिन्होंने CUET UG दिया है उनके लिए allahabad university का Registration शुरू हो चुका है, वो जाके उस वेबसाइट पे अपना Registration करें, उनके लिए ये सूचना नहीं है। अगर वो बच्चे एक साथ वहां Registration कर देंगे तो कॉलेज वॉलेज की चिंता आपको नहीं करनी है, एक Registration से आप सारे अफिलिएटेड कॉलेज की काउंसलिंग करवाएंगे। लेकिन ये वीडियो उनके लिए है जिन्होंने CUET 2024 का पेपर नहीं दिया है, यानी कि वो काउंसलिंग जो पेपर दिए ही नहीं है, डायरेक्ट ट्वेल्थ पास किए हैं और CUET 2024 नहीं दिया है। पिछले साल देखिए, अगर आप नए छात्र हैं तो हमारे चैनल से आप जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत जरूरी है एक एक अपडेट आपको जरूरी रखना। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम allahabad university एक्सप्रेस को आप ज्वाइन कर लीजिए, जहां पे आपको सारी लिंक मिल जाएगी, आप कहां पे Registration कर सकते हैं। allahabad university के बहुत सारे अफिलिएटेड कॉलेज हैं, 11-12 अफिलिएटेड कॉलेज हैं। पिछले साल यहाँ पे बहुत सारी सीटें खाली हो गई थी, यानी कि यूजी में एडमिशन बहुत हुआ नहीं था। इस वजह से इस बार ये कहा गया है कि जो अफिलिएटेड कॉलेज हैं वे जो बच्चे CUET UG 2024 का पेपर नहीं दिए हैं उनके लिए वो अलग से Registration अपना करवा सकते हैं। इस वजह से allahabad university का affiliated college CMP degree college है, इसने अपना Registration स्टार्ट कर दिया है। ये कहाँ होगा? ये सीएमपी डिग्री कॉलेज की वेबसाइट पे होगा। ईश्वर शरण डिग्री कॉलेज है, ये भी बीए, बीएससी, बीकॉम, बीवॉक का जो Registration है वो 8 जुलाई से शुरू करेगा। आर्य कन्या डिग्री कॉलेज जो कि सिर्फ गर्ल्स कॉलेज है, ये गर्ल्स कॉलेज है और ये बीए बीकॉम का Registration यहाँ पे शुरू हो चुका है नॉन CUET UG वाले बच्चों के लिए। हमीदिया गर्ल्स कॉलेज है, यहाँ पर भी डायरेक्ट Registration हो रहा है। जो बच्चे CUET UG 2024 का एग्जाम नहीं दिए हैं उनका Registration यहाँ पे शुरू हो चुका है। अब सुनिए इसमें करना क्या है।
आप जो मेन वेबसाइट पे Registration हो रहा है allahabad university की मेन वेबसाइट पे, वो Registration सिर्फ CUET UG 2024 वाले बच्चों के लिए है, तो आपको वहां से नहीं मतलब होना चाहिए अगर आपने CUET UG 2024 नहीं दिया है। आपको अलग-अलग कॉलेज का Registration करना होगा, यानी कि अगर मान लीजिए कि आप सीएमपी में पढ़ना चाहते हैं, ट्वेल्थ आपने पास किया है और आपने CUET UG 2024 नहीं दिया है, अगर आप चाहते हैं तब आप यहाँ पे जाके आप Registration कर दीजिए। इसका लिंक कहाँ मिलेगा? इसका लिंक हमें आपको मिलेगा हमारे टेलीग्राम allahabad university एक्सप्रेस पे मिल जाएगा लिंक। बाकी सीएमपी की वेबसाइट पे भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा। ईश्वर शरण, अच्छा देखिए इसमें, इसमें यह कहा गया है कि बीए, बीएससी, बीकॉम और बीसीए के लिए आप Registration कर सकते हैं। बहुत बच्चे बीए एलएलबी के लिए करना चाहते होंगे, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि allahabad university की अफिलिएटेड कॉलेज और मेन कैंपस को मिलाकर के बीए एलएलबी की कुल मिलाकर के साढ़े चार सौ यानी फोर हंड्रेड फिफ्टी सीट है और दस बारह हजार Registration CUET वाले बच्चे करते हैं, तो सीट वैसे भी भर जाएगी। तो बीए एलएलबी के लिए कहीं भी कोई ऐसा प्रावधान नहीं है। जब आपने देखिए बीए में बहुत सीटें हैं तो इस वजह से इसका Registration बच्चे, अ, सीएमपी करवा रही है, बीएससी में भी सीटें हैं, बीकॉम में भी सीटें हैं, इस वजह से यहाँ पे Registration इस कोर्स में करवा रही है। आईएसडीसी की बात करें तो बीए, बीएससी, बीकॉम, बी वॉक यहाँ पे, यानी कि B voc, BCom, BSc, BA. Arya Kanya degree college में सिर्फ बीए है और बीकॉम है। यहाँ पे 11 बजे से लेकर के 2 बजे तक आप मंडे टू फ्राइडे यानी सोमवार से शुक्रवार आप डायरेक्ट कॉलेज में जाइए और सीधे यहाँ पे लड़कियां जा सकती हैं, लड़के नहीं जा सकते, ये Registration यहाँ पे कर सकते हैं। हमीदिया गर्ल्स कॉलेज है, ये भी यहाँ पे लड़कियों का कॉलेज है और यहाँ पर भी आप डायरेक्ट जाके अपने फॉर्म को ले सकती हैं। तो ये सारी सूचना है। अभी कुछ अफिलिएटेड कॉलेज जैसे कि Allahabad degree college, Shyama Prasad Mukherjee degree college, Evin Christian college, वैसे ईसीसी का बहुत, अ, विशाल, ईसीसी में सीटें भर जाती हैं बहुत जल्दी क्योंकि वहां पर भी बहुत कंपटीशन रहता है। एसएस खन्ना डिग्री कॉलेज, बहुत सारे कॉलेज ने अभी इस प्रोसेस को स्टार्ट नहीं किया है जो नॉन CUET UG वाले बच्चे हैं उनके लिए। तो इसको आप करिए, मान लीजिए जो बच्चे ट्वेल्थ पास डायरेक्ट किए वो दो तीन कॉलेज का Registration कर दीजिए। अभी कॉलेज के रिव्यू का जब मैं वीडियो बनाऊंगा तो आप लोग देख लीजिएगा, अभी बहुत परेशान नहीं होना है, अभी एकदम बहुत दिन तक Registration चलेगा, लेकिन आप देखते रहिए, अपडेट रहिए, लगातार चैनल से आप जुड़े रहिए, तभी जरूरी है कि आपको सारी जानकारी बहुत सटीक तरीके से मैं दे पाऊंगा। इन सभी का लिंक आपको कहाँ मिलेगा, अलग-अलग कॉलेज की इंफॉर्मेशन कहाँ मिलेगी आपको, हमारे टेलीग्राम जो हमारे कमेंट बॉक्स में उसका लिंक पिंड है, इलाहाबाद।
यूनिवर्सिटी एक्सप्रेस, यानी कि हमारा थोड़ा सा अलग नाम है, कैपिटल एक्स और P R E double S. ये आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, इसी के नाम से इंस्टाग्राम भी है, वहां पर भी आप ज्वाइन हो जाइए। और हमारे चैनल से भी आप, हमारी आईडी से भी आप जुड़े ही होंगे, तो आपको बहुत परेशान नहीं होना है। देखिए जरूरी ये है कि सिर्फ बीए, बीएससी, बीकॉम और बीसीए सीएमपी में कर सकते हैं, यानी चौधरी महादेव प्रसाद डिग्री कॉलेज। और हाँ, ये भी जानिए, इन बच्चों को प्रायोरिटी तभी मिलेगी जब CUET 2024 की काउंसलिंग होगी। अगर सीटें उसके बाद खाली रह जाती हैं तभी आपका एडमिशन होगा, अन्यथा नहीं होगा, ये भी आप जान लीजिए। अगर सीटें भर गई, मान लीजिए कि सीएमपी डिग्री कॉलेज में आपने फॉर्म भरा, बीकॉम का फॉर्म भरा आपने, यहाँ पे सीट बीकॉम की भर गई, तब आपको बीकॉम में सीएमपी नहीं मिलेगा, आप ये भी जान लीजिए। अगर वो CUET 2024 के हिसाब से भर जाएगा, यानी कि उसमें भी तो अभी Registration पचासों हजार Registration होंगे, क्योंकि अभी बीएचयू ने अपना Registration फॉर्म नहीं निकाला है, एयू अपनी काउंसलिंग बहुत जल्दी करवा देगा, डीयू का भी प्रोसेस अभी डिले ही है, CUET 2024 का रिजल्ट अभी नहीं आ रहा है जब तक मैं वीडियो बना रहा हूं। तो ये सारी चीजें हैं। तो आप लोग दो तीन ऑप्शन को भरिएगा जो नॉन CUET वाले बच्चों के लिए अपडेट है। ये वीडियो नॉन CUET वालों के लिए है, यानी जिन्होंने CUET UG 2024 दिया नहीं है उनसे इसका मतलब होना चाहिए बस। अब जिन्होंने दिया है CUET UG वो अलग अपना वीडियो देखे, उनके लिए अलग वीडियो मैंने बनाया है। ये जानकारी है। पानी लेके चले हो भैया भाई, और ये जो है प्यास लग जाती है ना वीडियो बनाते हुए, तो ये जानकारी है, ये अपडेट है, आप लोग इससे लगातार जुड़े रहिए, ये सारी चीजें हैं। देखिए बहुत परेशान नहीं होना है, अभी आप लोग धैर्य से काम लीजिए और जितना चीजें बताई जा रही हैं उसको आप फॉलो करिए, बस इतना आपका काम होना चाहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नॉन CUET UG वाले बच्चों के लिए, जिन्होंने CUET UG 2024 नहीं दिया है उनके लिए इंपॉर्टेंट है। Thank you, लगातार जुड़े रहिए, बहुत बहुत धन्यवाद।